इस चाप्टर के बारे में हम लोग डेखेंगे इस चाप्टर में तो बहुत तरीके के अनिमल्स होते हैं और वर्ल्ड में बहुत काइंड के अनिमल्स पाये जाते हैं कुछ जो है वो फॉरेस्ट में रहते हैं, कुछ जो है फार्म और घर पे रहते हैं Now, Pet Animals Animals that live with us in our homes are called Pet Animals जो animals हम लोगों के साथ हम लोगों के घर पे रहते हैं उन्हें Pet Animals कहते हैं For example, dog, cat, parrot ये सारे जो होते हैं ये pet animals होते हैं और ये हम लोग के friend जैसे होते हैं और बहुत ही जादा helpful भी होते हैं बहुत तरीकों से Number one, we can play and enjoy with pet animals Pet animals के साथ हम लोग खेल सकते हैं एंजोई कर सकते हैं Our dog guides our houses जो होते हुम लोग के घर की रखवालि करते हैं Cats होते हैं वो हमेशना म्याओं म्याओं करते रहते हैं We must take care of our pet animals ये जो हमेशना उपने pets animals के खियाल रखने चाहिए lines Domestic animals Domestic animals क्या होते हैं जो हम लोग के घर की बगल में या फारम में रहते हैं उन्हें हम लोग डोमेस्टिक आनिमल्स कहते हैं पर एक्जाम्पल डॉंकी होस्ट गोट्स काव बफलो यह सारे जो होते हैं यह पैट्स हैं जो मेस्टिक आनिमल्स होते हैं आनिमल्स प्रोडक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट इनसे हम लोगों को milk मिलता है और milk चू होता है बहुत helpful होता है बहुत strong बनाते bones को और healthy भी रखते हैं और जो animals हम लोगों को milk देते हैं उन्हें milk animals कहते हैं और उसी milk से बहुत सारे चीज जो है वो बहुत सारे product बनते भी है milk से जैसे for example butter हो गया, घी हो गया, cheese, curd, ice cream वगयर है ये सारे milk से ही बनते हैं अब कुछ animals से हम लोगों को एग मिलते हैं जैसे कि हैन, जैसे कि कुछ-कुछ birds होते हैं हैं, goods, trucks ये सब से हम लोगों को eggs मिलते हैं flesh of some animals like goat and chips as mutton, hen and duck as chicken, fish and turkey is cooked and eaten as meat तो ये सारे animals से हम लोगों को meat मिलते हैं, जैसे कि mutton, chicken वगयरा ये सब हम लोगों को मिलते हैं ये सारे जो होते हैं, ये meats of animals होते हैं we get honey from honeybees, हम लोगों को honeybee, honeybees से मिलते हैं, जैसे कि some animals give us fiber to make clothes कुछ animals हैं, we get silk from cocoons of silkworm हम लोगों को wool जो है वो शिप से मिलते हैं, silk और जो वो cocoon से बनते हैं now we are reading point number 6, after the death of some animals like snakes, goats, camels, buffaloes and crocodiles their skin is used as leather, तो ये सारे animals के मनने के बाद, उनकी जो skin होते हैं, वो leather बन जाते हैं और leather से बहुत सारे चीज़ें बनते हैं, जैसे कि jackets हो गया, bags हो गया, shoes, belts ये सारे leather से बनते हैं, some animals like elephant, camel, oxen, horse and donkey carry heavy loads for us, ये सब animals जो हैं हम लोगों के लिए काम करते हैं, लोड उठाने के लिए काम करते हैं सारे heavy समान ये लोग carry करते हैं, और कुछ animals के जो dunks होते हैं, waste products होते हैं, वो जो होते हैं, वो decomposition में काम आते हैं जैसे कि fertilizing वगेरा होता है, उन सब चीजों में काम आते हैं तो इस chapter से हम लोगों समझ आता है कि कैसे kinds के animals होते हैं, pets animals क्या होते हैं, domestic animals क्या होते हैं अनिमल से हमनों को क्या क्या product मिलता है, फिर उस product से क्या क्या बनता है, उस सबी चीज़े हमनों को पता चल चुका है कैसे हमनों को meat मिलते हैं कैसे हमनों को honey मिलते हैं कैसे leather का product बनता है ये सबी चीज़े हमनों को पता चल चुका है कि साने मल से हमनों को क्या क्या चीज़े मिलते हैं hopefully आप लोगों को भी समझ आ गया होगा thank you students, bye bye